दोस्तों, अगर आप property खरीदना चाहते हो इंडिया में तो आपके इन स्टेप्स को बहुत गौर से फॉलो करना होगा अपने property buying प्रोसेस को स्मूथ बनाने में। तो पहला काम आपको करना यह है कि आपको देखना है कि how much you can afford, आप कितना पैसा अफोर्ड कर सकते हो। देखो, जब अफोर्डेबिलिटी की बात आती है तो आपके पास दो ऑप्शन होता है। पहला ऑप्शन यह है कि आप खुद पैसा इकट्ठा करो एंड then property को खरीद लो कैश में, और दूसरा ऑप्शन यह है कि आप एक Home loan उठा लो। पर Home loan में बहुत दिक्कत का सामना करना पड़ता है, बहुत लोग एलिजिबल नहीं हो पाते। उसके ऊपर मैंने कंप्लीट वीडियो बना के रखा है, आप चाहो तो देख सकते हो, आई बटन पे मैं लिंक दे दूंगा। या मैं आपको शॉर्ट में एक्सप्लेन कर देता हूं कि Home loan उठाने के लिए आपका उम्र 18 साल होना चाहिए, इनकम एटलीस्ट हर महीने ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज होना चाहिए, लोन टू वैल्यू रेशियो उस property का 90% होना चाहिए और आपका क्रेडिट स्कोर 750 प्लस होना चाहिए, तभी आप Home loan के लिए एलिजिबल होगे। डोंट वरी, ये सब क्या है मैंने एक्सप्लेन किया है उस पर्टिकुलर वीडियो में, आप देख लेना, आपको काम आएगा अगर आप Home loan उठाना चाहते हो तो। तो पहले डिसाइड करो कि how much you can afford, आप कितना पैसा अफोर्ड कर सकते हो उस property के लिए, 45 लाख, 50 लाख या फिर 1 करोड़। आप ये डिसाइड करो एंड then आगे बढ़ो और location को चूज करो। location कितना इंपॉर्टेंट है मैंने बहुत बहुत बार डिस्कस किया है। एक अच्छा location वो है जो रोड के आसपास होता है, सिटी के आसपास होता है, एयरपोर्ट पास में होता है, स्कूल, कॉलेज, ग्रोसरी स्टोर या फिर मेट्रो स्टेशन सब कुछ आसपास होता है, वो अच्छा location होता है। पर हाँ, अच्छे location में पैसा भी ज्यादा लगता है, बहुत ज्यादा पैसा लगता है। इसलिए आपको पहला काम करना है कि आपको अफोर्डेबिलिटी को चेक करना है एंड then location को चेक करना है। location के ऊपर भी मैंने एक डिटेल वीडियो बना के रखा है एज एन इन्वेस्टर, आप चाहो तो देख सकते हो, मैं वो लिंक भी यहाँ आई बटन पर दे दूंगा। अच्छा location property सेक्टर की जान है। location अच्छा नहीं होगा तो आपको resale value नहीं मिलेगा, resale value नहीं मिलेगा तो आप उसे सही प्राइस में बेच नहीं पाओगे, ये सिंपल सी फैक्ट है। resale value चाहिए तो आपका location बहुत अच्छे से चूज करना होगा। Talking about resale value, resale value बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। अगर आप मूव करना चाहते हो फ्यूचर में, उस property को बेचना चाहते हो तो resale value को आपको चेक करना होगा। फॉर एग्जाम्पल, आप एक property खरीद रहे हो इस मकसद से कि आप वहां 3-4 साल रहोगे या फिर 5 साल रहोगे और उसे बेच के दूसरे सिटी में मूव कर जाओगे, तो आपको resale value को चेक करना होगा, नहीं तो आपका इन्वेस्टमेंट डूब सकता है। आपका पहले बिल्डर रेपुटेशन को चेक करना होगा क्योंकि वो चीज resale value के इफेक्ट करता है। Locality, society and obviously location को चेक करना होगा, तभी आपको सही resale value मिलेगा। अब आप चेक कर लो कि registration and stamp duty fees आपको कितना देना पड़ सकता है। देखो, ये दो charges state to state wise vary करता है। जो ऑन ऑन एवरेज होता है registration charges 1% of the total property value और stamp duty चार्जेस 5% जो property 45 लाख के ऊपर है। जो property 21 लाख से 45 लाख के भीतर है वहां पे लगेगा 3% और जो property 20 लाख के भीतर है वहां पे लगेगा 2%। ये वेरी करता है स्टेट टू स्टेट वाइज, पर ये एवरेज है, नॉर्मल है, जो हर एक स्टेट में सिमिलर होता है। आप चेक कर लेना आपके स्टेट में क्या stamp duty चार्जेस है या फिर Registration चार्जेस है। Stamp duty and registration charge के ऊपर मैं कंप्लीट वीडियो बनाऊंगा फ्यूचर में। Stamp duty को चेक करने के बाद अब आप चेक करो आपका वो एजेंट अच्छा है या फिर नहीं है। देखो, अगर एजेंट अच्छा होगा तो आपको वो सही डील ढूंढ के देगा, आपके लोन प्रोसेस को सही बनाएगा। जो Mortage broker होता है, आपको एजेंट बहुत गौर से चुनना होगा। आपको एक ऐसा एजेंट चुनना होगा जो आपको सच में हेल्प करे, ना कि एक ऐसा इंसान जो बस पैसा चाहता है। आपका वैसा एजेंट कभी भी सिलेक्ट नहीं करना है। एजेंट सिलेक्शन के ऊपर, ब्रोकर सिलेक्शन के ऊपर मैंने कंप्लीट वीडियो बना के रखा है कि कैसे एजेंट को चुनना है, कौन बंदा आपको सच में हेल्प कर सकता है और कौन आपको डुबा सकता है। वो वीडियो आपको यहाँ आई बटन पे मिल जाएगा, आप चेक कर लेना, बहुत काम आएगा। अब आप डिसाइड करो कि property टाइप क्या चाहते हो, आप रेडी टू मूव इन चाहते हो या फिर जो कंस्ट्रक्ट होने वाला है उसे चाहते हो। आप ये पहले डिसाइड करो, क्योंकि उसके लिए आपको परमिशन लेना होगा उस बिल्डर से। Amenities आपको क्या-क्या मिल सकता है आपको पहले चेक करना होगा। Amenities में आपको बता दूं कि आपको एक्स्ट्रा पैसा खर्च करना पड़ सकता है, समटाइम्स कार पार्किंग के लिए आपको एक्स्ट्रा पैसा देना पड़ सकता है, तो आप इन चीज को देख लेना एंड then apply करना। साथ में एडिशनल कॉस्ट क्या-क्या हो सकता है वो भी चेक कर लेना। फॉर एग्जाम्पल एजेंट जो होगा उसका भी एक फीस लगेगा, लेंडर या फिर Mortage broker जो होगा उसका भी फीस लगेगा, home inspector, land surveyor, lawyer, इन सबको आपको पैसा देना होगा, तो वो एक्स्ट्रा खर्चा हो जाएगा। मेंटेनेंस भी आएगा उस property का, तो वो चीज भी आप चेक कर लेना। और आप property insurance को भूलना मत, property insurance एक करवा लेना। मैं चेक कर रहा था कि property insurance बहुत वैरी करता है, property टू property वैरी करता है, बैंक टू बैंक भी ये वैरी करता है। कुछ बैंक्स आपसे बहुत ज्यादा चार्ज करता है, sometimes five thousand rupees per month, कुछ बैंक्स फाइव हंड्रेड रुपीज भी चार्ज करते हैं और कुछ बैंक्स टू हंड्रेड रुपीज भी चार्ज करते हैं। ये डिपेंड करता है उस property की वैल्यू के ऊपर, उस बैंक के ऊपर और टाइम के ऊपर। आप कितने साल के लिए Insurance करवा रहे हो उसके ऊपर भी यह पैसा डिटरमाइन किया जाता है। यह मैं आपको बता दूं कि अगर आप लोन उठाते हो property खरीदने के लिए, कुछ बैंक्स आपको फोर्स करेंगे Insurance भी करवाने के लिए। ये कुछ बैंक्स का रूल है जो आपको फॉलो करना होगा। सारे बैंक्स ऐसा नहीं करते, कुछ बैंक्स ऐसे होते हैं जहां आपको Insurance भी लेना होगा लोन के साथ। Property insurance आजकल इंडिया में मैंडेटरी नहीं है, पर यह अच्छा होगा अगर आप कर लेते हो तो। ये फ्यूचर में कुछ भी हो सकता है, डैमेज हो सकता है, साइक्लोन आ सकता है, तूफान आ सकता है, कुछ भी हो सकता है, घर के ऊपर एक पेड़ गिर सकता है। तो बुद्धिमान इसमें होगा कि आप एक Insurance करवा लो अपने property को, ज्यादा पैसा खर्च करना नहीं पड़ेगा, बस वन ट्वेंटी फाइव रुपीज या फिर टू हंड्रेड रुपीज पर मंथ। आप ये चेक कर लेना एंड then apply करना। ऑनलाइन पे बहुत सारा प्लेटफॉर्म है, बहुत सारा कैलकुलेटर है, आप जाके चेक कर लो, अभी चेक कर लो। एंड दोस्तों लास्टली आप चेक कर लेना Rental value क्या होगा उस property का, अगर आप रेंट पे लेना चाहते हो तो। Rental value चेक करने का सबसे आसान और सबसे बेस्ट तरीका यह है कि आप आसपास घूमो और ढूंढो कि इस property में, आसपास की property में क्या रेंट चल रहा है और क्या आपका वो ओनर सही रेंट चार्ज कर रहा है। ये सबसे बेस्ट तरीका है Rental value को जानने का। तो ये सारा प्रोसेस है property खरीदने का या फिर रेंट पे लेने का। आप इन चीज को फॉलो करो, आपका property buying प्रोसेस स्मूथ बनेगा, कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगा। आप उन वीडियोस को चेक कर लेना, खासकर वो loan video, location video and then agent वाला वीडियो, आपको वो वीडियो बहुत काम आएगा as a home buyer, as an investor. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में। टेक केयर दोस्तों एंड बी सेफ।